Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग। चलिए आज का सिस्टम जो हमारा है CELL यूनिट में ENDOMEMBRANE SYSTEM है। ENDOMEMBRANE SYSTEM का मतलब क्या होता है कि CELL के अंदर डिफरेंट टाइप के मेम्ब्रेन्स जो हैं वो पूरी साइटोप्लाज्म में ऐसे फैली हुई हैं, ठीक है। There are various membranes which are suspended in the cytoplasm of eukaryotic cell. समझ रहे हैं कि नहीं? यहाँ पे हम बात कर रहे हैं यूकैरियोटिक CELL की। वेरियस मेम्ब्रेन्स कहाँ है? सस्पेंडेड है। सस्पेंडेड का मतलब ऐसे पड़े हुए हैं, suspended in cytoplasm of eukaryotic cell. Okay, prokaryote के केस में ऐसा सिस्टम देखने को नहीं मिलता है यूजुअली, लेकिन कुछ कुछ केसेस में जो इनफोल्डिंग्स होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, उसके केस में उसको कंसिडर किया जाता है। लेकिन इन जनरल यूकैरियोटिक CELL में ये वेल डेवलप्ड है और बहुत ही कोलैबोरेटिव एंड कोऑपरेटिव मैनर में ये फंक्शन करते हैं। और इफेक्टिवली क्या करते हैं, जब हम फंक्शन देखेंगे तो CELL की इंटीग्रिटी को जो है ना मेंटेन रखते हैं। CELL की integrity, the integrity of cell, integrity of cell, समझ रहे हैं कि नहीं? सेलुलर जो इंटीग्रिटी है अगर वो मेंटेन नहीं रहेगा तो CELL की फंक्शनिंग नहीं हो पाएगी प्रॉपरली, और CELL फंक्शन नहीं करेगा तो अल्टीमेटली CELL डेथ हो जाएगी। क्लियर है कि नहीं? सो इनका मेन रोल क्या होता है? इनका मेन रोल होता है जो पूरे CELL को ना डिवाइड करते हैं, ठीक है। पूरा CELL अगर है कोई भी CELL तो इसको क्या करते हैं? डिवाइड करते हैं। डिवाइड कैसे करते हैं? फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल बेसिस पे, फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल बेसिस पे, स्ट्रक्चरल, ठीक है। और इसी बेसिस पे फिर बाद में क्या होता है, ये डिवीजन हो गया, मतलब कंपार्टमेंट बना। क्या बना? कंपार्टमेंट, ठीक है। और यही कंपार्टमेंटलाइजेशन ही क्या बनाता है अल्टीमेटली, जो डिफरेंट ऑर्गेनेल्स है ना, ठीक है, जो कि हमको केवल यूकैरियोट्स में देखने को मिलते हैं, ठीक है। सो जो ऑर्गेनेलर सिस्टम है अल्टीमेटली हम देखेंगे वही ENDOMEMBRANE SYSTEM का पार्ट है। कुछ एक्सेप्शन है, जिसमें एक्सेप्शन एक बेसिक एक्सेप्शन क्लोरोप्लास्ट का आता है, दूसरा माइटोकॉन्ड्रिया का। तो गलती से भी आगे ध्यान रखिएगा, लिखा भी आएगा इसमें, chloroplast and mitochondria are not part of the endomembrane system. ये बहुत ही क्लियरली दिमाग में बिल्कुल फिट कर लीजिए, ठीक है। अब इसमें इंक्लूड कौन कौन से पार्ट है CELL के? अगर हमने बोला कि जो मेम्ब्रेन्स हैं, वेरियस डिफरेंट टाइप्स की मेम्ब्रेन्स या various membranes suspended in the cytoplasm, तो इसमें क्या क्या आएगा? तो ये इंक्लूड क्या क्या करेंगी चीज़ों को, इंक्लूड्स आपके यहाँ कम लिखा है लेकिन मैं बता दे रहा हूँ आपको, ध्यान रखिएगा। एक तो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या न्यूक्लियर एनवेलप कह लीजिए, ठीक है। और इसी के कंटिन्यूएशन में क्या आता है, इसी के कंटिन्यूएशन में आता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आता है ना भाई। हाँ, इसमें रफ और स्मूथ जो है वो अलग अलग है लेकिन आता है, ठीक है। ये RER हो जाएगा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और ये SER हो जाएगा, देखेंगे हम अभी। तीसरा इसमें सिस्टम बेसिकली आएगा क्या, मेम्ब्रेन सिस्टम जो फैला हुआ है, गोल्जी एपरेटस आएगा, गोल्जी बॉडी या गोल्जी एपरेटस बोलेंगे क्योंकि इसमें वेसाइकल्स भी होता है, सिस्टर्ने भी होती हैं, एपरेटस, ठीक है। इसमें क्या होता है, वेसाइकल्स भी होता है और सिस्टर्नी भी होता है। क्लियर है कि नहीं? ये मैं बता दे रहा हूँ, सुन लीजिए, उसके बाद फिर इसका जो सारा चीज़ है वो आपको दिख जाएगा क्लियरली। लाइसोसोम भी इसका पार्ट है, क्या है, लाइसोसोम्स, ये भी इसके पार्ट है, ठीक है। लाइसोसोम का मेन फंक्शन क्या होता है, ये सैक लाइक होते हैं, मतलब ये थैला एक्चुअली में ऐसे होते हैं और यहाँ पे हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होता है, ठीक है। बेसिकली ये CELL डेब्रिज को ख़त्म करने का काम करते हैं, जो कूड़ा कचरा होता है ना CELL के अंदर, उसको भी ये ख़त्म करते हैं, ठीक है। उसके अलावा और भी क्या काम करते हैं, जब कोई भी मटेरियल ट्रांसफ़र होना होता है ना तो ये सैक में ऐसे कवरिंग हो जाती है। मान लीजिए इस मटेरियल को या प्रोटीन को ट्रांसफ़र करना है तो लाइसोसोमल ना ऐसे प्राइमरी लाइसोसोम बनता है, प्राइमरी से सेकेंडरी में कन्वर्ट होगा और ये जब पैकिंग हो जाएगी, पैकिंग के बाद स्टोरेज भी कर सकते हैं और इसका ट्रांसपोर्ट भी करते हैं, कहाँ, विद इन the cell, ठीक है, विद इन the cell. तो सेलुलर ट्रांसपोर्ट जो होता है लाइसोसोम हेल्प करते हैं। पांचवा पे अगर आते हैं तो इंडोसोम्स भी है, ठीक है। इंडोसोम्स, इंडो का मतलब अंदर, सोम का मतलब बॉडी, ये CELL के अंदर की ही ऐसे बॉडी होती है, इनका भी क्या काम होता है, इनका काम बेसिकली होता है सॉर्टिंग करना, मतलब अलग करना चीज़ों को, सॉर्टिंग एंड रिसाइकलिंग। जो CELL के अंदर रिसाइकलिंग भी होती है, पता है कि नहीं? हाँ, रिसाइकलिंग होती रहती है, sorting and recycling of cellular material, cellular material. Clear है कि नहीं? इंडोसोम्स हो गए। इसके अलावा जो आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है ना, that is also party, plasma membrane ये भी पार्टी है। रीजन क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है तो पता ही है, और ये भी पता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन या CELL मेम्ब्रेन जो होता है वो क्या होता है, सेलेक्टिव परमिएबिलिटी शो करता है। क्या करता है, सेलेक्टिव परमिएबल होता है। इससे क्या फायदा है, एक्चुअली में इससे क्या करता है, रेगुलेट करता है। किस चीज को रेगुलेट करता है कि what goes out and what comes in. समझ रहे हैं ना, ये कौन काम करता है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन काम करता है। क्लियर है इतनी चीजें कि नहीं? I think clear है। तो मेन फंक्शन क्या हो गया ENDOMEMBRENE का? अगर ये सारी चीजें हो रही हैं तो मेन फंक्शन क्या हो गया? एक्चुअली में ये सिस्टम CELL के अंदर जो है ना, ये ऑलरेडी है, नाम हमने बस दिया है कि मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है जो कि सस्पेंडेड है CELL में, और ये टाइप से सारे कोलैबोरेटिव रोल, मतलब रोल में फंक्शन परफॉर्म करते हैं, पर्टिकुलर फंक्शन, ठीक है। तो ये सारे ENDOMEMBRANE SYSTEM के जितने हमने पार्ट बताए किस चीज़ के लिए कोलैबोरेट करते हैं? कोलैबोरेट करते हैं, कोलैबोरेशन में काम होता है ना, तो कोलैबोरेशन क्या करते हैं? मॉडिफाई करेंगे, ठीक है। पैकेजिंग अभी हमने देखा, पैकेजिंग का काम करेंगे, और उसके बाद क्या करते हैं? ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, CELL के अंदर में ये होना जरूरी है। किस चीज़ का करते हैं? बेसिकली लिपिड का एंड प्रोटीन्स का। क्लियर है कि नहीं? बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है ये। और ये ट्रांसपोर्ट कहाँ होता है? With in the cell. दूसरा हमने बता दिया सेलुलर इंटीग्रिटी को मेंटेन रखते हैं ये, सेलुलर इंटीग्रिटी, ठीक है। और तीसरा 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 जो अभी बताया ये सब क्या है? ये है कम्युनिकेशन। तो ये क्या करते हैं? फैसिलिटेट करते हैं, फैसिलिटेट करते हैं किसको? कम्युनिकेशन को, कॉम्स को, कहाँ? Among the cell organelles. Clear है? यस। अभी पूरा ENDOMEMBRANE SYSTEM मैंने बता दिया। अब एनसीईआरटी में क्या लिखा है बस उसको देख लेते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी एपरेटस, इसके बारे में जो दिया हुआ है उसको हम थोड़ा पढ़ लेते हैं। राइबोसोम आएगा क्या इसमें? नहीं, राइबोसोम क्या है? मेम्ब्रेनलेस स्ट्रक्चर है, तो मेम्ब्रेन ही नहीं है तो कहाँ से आएगा, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया आएगा क्या? उसके ऊपर मेम्ब्रेन है ना, माइटोकॉन्ड्रिया ENDOMEMBRANE SYSTEM का पार्ट नहीं है। क्लोरोप्लास्ट आएगा क्या प्लांट के केस में? क्लोरोप्लास्ट ENDOMEMBRANE SYSTEM का पार्ट नहीं है, ठीक है। क्लियर है कि नहीं इतनी चीजें? Okay. While each membrane organelles is distinct in terms of its structure and function, आप एनसीईआरटी खोले हैं तो आप लाइन देखिए, ठीक है। There are many many of these are considered together. देखिए ध्यान रखिएगा, टुगेदर की बात कर रहा है। टुगेदर का मतलब क्या है? जैसे हम एक टीम की तरह काम करते हैं, कोई फंक्शन परफॉर्म करने के लिए एक टीम की तरह, टीम में मान लीजिए कि 5 मेंबर है, ठीक है, तो ये एक साथ काम करेंगे ना। ऐसा थोड़ी है कि चार चार इधर बिना काम नहीं कर रहा है कुछ और हम अकेले काम कर रहे हैं, उसके बाद भी बोलेंगे हम टीम की तरह काम करें। नहीं, टीम की तरह काम करने का मतलब अगर 5 लोग हैं टीम में तो सबका कुछ ना कुछ रोल होगा, इनका कुछ अलग रोल होगा, इनका भी रोल होगा, इनका भी, इनका भी, इनका भी, सबका रोल होगा, तभी ये टीम वर्क होगा। तो ये क्या है? टीम वर्क है। Endomembrane system is a team work. समझ रहे हैं कि नहीं?
Team work. और टीम जो होता है हमेशा कोलैबोरेटिव एंड कोऑपरेटिव मैनर में होता है, कोऑपरेटिव एंड कोलैबोरेटिव मैनर में। समझ रहे हैं कि नहीं? क्लियर है? ओके। और इसकी ज़रूरत बहुत होती है। जैसे फैमिली में अगर कोलैबोरेटिव और कोऑपरेटिव मैनर में चीज़ें नहीं होती तो फैमिली एक टाइम के बाद ब्रेक हो जाती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए बिजनेसमैन होते हैं ना, बिजनेस पार्टनर्स होते हैं, अगर वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो सिस्टम ब्रेक हो जाता है हर जगह पे। जैसे अभी है centre, local level, state level and central level, जो गवर्नमेंट की बात करते हैं, अगर सारे जगह पे अगर कोऑपरेटिव मैनर में काम नहीं होगा ना तो यहाँ पे प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो जाती है। यहाँ से यहाँ कम्युनिकेशन का गैप होता है और यहाँ से यहाँ तो होता ही है, तो डेवलपमेंटल एस्पेक्ट में यहाँ प्रॉब्लम होती है। तो हर जगह इसकी ज़रूरत होती है, तो CELL को भी ज़रूरत है, ठीक है। तो क्या है ENDOMEMBRANE SYSTEM क्या करते हैं, टुगेदर एक साथ कंसिडर किए जाते हैं और इनका फंक्शन हमेशा कोऑर्डिनेटेड मैनर में होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भैया हमने प्रोटीन बना दिया, प्रोटीन बन के घूम रहा है और ये क्या बोलते हैं लाइसोसोम मुंह बना के बैठा हुआ है, ठीक है। कोई सिक्रीशन हुआ है, इसको पहुंचाना है सिक्रीशन को, ठीक है। लाइसोसोम इधर कहेगा हम वेसाइकल देंगे ही नहीं तुमको, समझ रहे ना। ये सिक्रीशन बन गया, ये प्रोटीन बन गई, ये सिक्रीशन हो गया, कुछ मटेरियल है स्टोर करने के लिए, लाइसोसोम इधर बैठा है, लाइसोसोम कहेगा हम जाएंगे नहीं, मुंह बना के बैठा हुआ है, मुंह फुला के बैठा हुआ है, ऐसे काम नहीं होगा, ठीक है। ये काम हमेशा कोऑर्डिनेटेड मैनर में होना चाहिए। मतलब ये बन गया तो इसको पैक करने के लिए वेसाइकल चाहिए, ये सिक्रीशन हो गया तो इसको पैक करने के लिए वेसाइकल चाहिए, और पैक करके इसको ट्रांसपोर्ट भी करना है, ठीक है। CELL का अपना कॉस्ट बेनिफिट होता है कि कहाँ एनर्जी लगेगी, कैसे ट्रांसफर होगा, कैसे रिसाइकलिंग होगी बाद में वेसाइकल की रिसाइकलिंग होती है, ऐसे वेसाइकल जाके खत्म नहीं हो जाती है, ठीक है। क्लियर है कि नहीं? सो कोऑर्डिनेशन जरूरी है। और इसमें पार्टी कौन कौन सा है, इसमें पार्टी कौन कौन है हमने नाम पहले बता दिया। पार्टी पहला देखिए ENDOMEMBRANE SYSTEM में क्या है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो पहला पार्टी हो गया। दूसरा गोल्जी कॉम्प्लेक्स या गोल्जी अपरेटस हो गया। तीसरा लाइसोसोम हो गया, ठीक है। और इसके साथ साथ वैक्यूल्स या वेसाइकल सारा, ठीक है, ये चौथा है। ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो नाम लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हमने बाकी अदर बताया था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी होता है, जो इन्वेलप होता है वो भी होता है, एंडोसोम्स भी होता है, ठीक है, वेसाइकल्स भी होते हैं सब। यहाँ पे vacuoles, endoplasmic reticulum, Golgi complex and lysosome, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो ये सारा ENDOMEMBRANE का पार्ट है। इसके अलावा जो माइटोकॉन्ड्रिया है, क्लोरोप्लास्ट है, पेरोक्सिसोम है, ये कोऑर्डिनेटेड मैनर में काम नहीं करते हैं इनके साथ, ठीक है। तो ये पार्ट नहीं है, ये पार्ट नहीं है, ये पार्ट नहीं है, तो तीन को रिमूव करना है, क्लोरोप्लास्ट को, माइटोकॉन्ड्रिया को एंड पेरोक्सिसोम को, इसको जो है ना रिमूव करना है। They are not part of the endomembrane system, they are not part of the endomembrane system. Clear है, ये मस का पार्ट नहीं है।
अब आते हैं पहले ऑर्गेनेल पे आते हैं कि ENDOMEMBRANE SYSTEM का पहला ऑर्गेनेल कौन सा है। तो बेसिक बेसिक चीजें चलते हैं हम, क्योंकि यहाँ पे पूरा डिटेल स्ट्रक्चर आप देखेंगे और डिटेल स्ट्रक्चर के साथ में आपको बेसिक फंक्शन समझना है बस। देखिए ये हम बता रहे थे, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है ना, ये देखिए न्यूक्लियस है, ठीक है, और ये देखिए यहाँ पे पोर है, इसको हमने एनपीसी बोला था, न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ये देखिए लिखा है ना न्यूक्लियर पोर और न्यूक्लियस, और ये यहीं से देखिए एक्सटेंशन है ना, जो इन्वेलप है इसका, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का इन्वेलप है, वहीं से एक्सटेंशन ही आ रहा है। ये एक्सटेंशन किसका है? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर देखिए यहाँ पे ये गोल गोल ऐसे दिख रहा है आपको, नहीं गोल गोल दिख रहा है ना, ये सब क्या बैठे हैं? ये सब राइबोसोम बैठे हुए हैं। और यूकैरियोटिक CELL है तो किस टाइप के राइबोसोम होंगे? 80S type वाले होंगे। 80S में दो यूनिट थी, 60S और क्या 40S, ध्यान रखिएगा भाई। और यहीं पर इसी राइबोसोम और का दूसरा नाम क्या हम बताए थे? प्रोटीन फैक्ट्री है। ये क्या है? ये प्रोटीन फैक्ट्री। तो कहाँ प्रेजेंट है प्रोटीन फैक्ट्री? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे। तो <clears throat> जहां पे राइबोसोम प्रेजेंट होता है उस राइबोसोम, उस इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हम क्या बोल देते हैं? Rough endoplasmic reticulum. क्यों? क्योंकि इसकी वजह से ना इसका अपीयरेंस थोड़ा सा रफ दिखता है, इसलिए रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। और इसी रफ वाले पे ही प्रोटीन सिंथेसिस होती है, ठीक है, समझ में आया, क्लियर है नहीं? तो यहाँ से पोर्स ऐसे निकल के, ठीक है, कहाँ गया? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के उसमें चला गया। क्या है बताइए? Protein synthesis. Protein synthesis यहाँ के लिए क्या निकल के गया? mRNA, ठीक है, mRNA निकल के गया और यहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस होगा साइटोप्लाज्म के अंदर। क्लियर है कि नहीं? ओके, तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में समझते हैं। यहाँ पे देखिए, electron microscope study the eukaryotic cell reveal the presence of network और reticulum of tiny tubular structure. Tube है ना, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखता है बिल्कुल, बीच में गैप रहता है, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, बीच में गैप है, इसको क्या बोलते हैं? ल्यूमेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ल्यूमेन बोलते हैं, ल्यूमेन, ठीक है। Scattered in the cytoplasm and it is called the endoplasmic reticulum. ER divides the intracellular, intracellular का मतलब CELL के अंदर का space into two distinct compartment. देखिए एक ल्यूमिनल है, ये जो हमने बता दिया, और दूसरा क्या है? एक्स्ट्रा ल्यूमिनल, जो कि साइटोप्लाज्म। तो ये बाहर वाला क्या हो जाता है? साइटोप्लाज्मिक होता है भाई, और अंदर का जो कंपार्टमेंट है, अरे ऐसे है ना भाई, देखिए ये ऐसे एक्चुअल में स्प्रेड होता है पूरा ऐसे ऐसे, ठीक है। और ये कंटिन्यूएशन में किसके है? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से ऐसे, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, तो ये जो बीच में स्ट्रक्चर है ना, ये देखिए ऐसे स्ट्रक्चर है ना, तो ये बीच वाला जो है ये क्या है? ल्यूमेन है, ठीक है। और ये जो बाहर साइड में है क्या, एक्स्ट्रा ल्यूमिनल या साइटोप्लाज्मिक कंपार्टमेंट है। तो ये ध्यान रखिएगा, दो पार्ट में डिवाइड करता है, कैसे करता है, क्यों, एक ल्यूमिनल वाला पार्ट हो जाएगा और एक क्या हो जाएगा, साइटोप्लाज्मिक। ये नाम ध्यान रखना है आपको, ठीक है। Endoplasmic reticulum often shows ribosome, तो ये हम बता दिए, अगर राइबोसोम प्रेजेंट है तो इसको हम क्या बोल देते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोल देते हैं, क्लियर है। और अगर राइबोसोम प्रेजेंट नहीं है, जैसे इधर साइड में आप देखिए, ये वाला देख रहे हैं, इधर साइड में आपको राइबोसोम दिख रहा है क्या, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर नहीं दिख रहा है, तो इसको हम क्या बोल देते हैं, स्मूथ बोल देते हैं, ठीक है। यहाँ पे नो राइबोसोम्स, यहाँ पे राइबोसोम प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। इसको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को क्या बोलते हैं, स्मूथ, ठीक है। अब डिफरेंस कहाँ है रफ और स्मूथ में? जो रफ होता है, रफ पे बनाता है क्या, प्रोटीन बनता है बेसिकली, और जो स्मूथ है, स्मूथ पे क्या बनता है, लिपिड बनता है। यही ध्यान रखना है आपको, ठीक है। RER frequently observe in the cell actively involve in the protein synthesis. जहां पे प्रोटीन सिंथेसिस बहुत फास्ट होती है और सिक्रीशन, कोई भी चीज अगर CELL सिक्रीट कर रही है, जहां पे ये चीज हो रहा है वहां पे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है, मीनिंग ये है, ठीक है। जहां पे प्रोटीन सिंथेसिस फास्ट है, ठीक है, और सिक्रीशन फास्ट हो रहा है, CELL सिक्रीशन, वहां पे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ज्यादा होगा, ठीक है, समझ रहे हैं कि नहीं। एक्सटेंसिव होगा and continuous with the outer membrane of nucleus, ध्यान रखिएगा। जहां पे ये थोड़ा कम होगा, ठीक है, जहां पे ऐसा सिस्टम कम दिख रहा है कि भाई यहाँ प्रोटीन सिंथेसिस की रिक्वायरमेंट बहुत कम है कंपेरेटिवली, दूसरी जगह से फुलफिल हो जा रहा है, और लिपिड की सिंथेसिस ज्यादा हो रही है पर्टिकुलर जगह पे, पर्टिकुलर CELL में ना, तो वहां पे क्या देखने को मिलता है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मिलता है, ठीक है। तो इन्वॉल्व किसमें होता है, लिपिड सिंथेसिस में। देखिए, in animal cells lipid like steroidal hormone are synthesized in SER। तो स्टेरॉइडल हार्मोन की अगर बात कर देगा आपसे, क्वेश्चन अलग से पूछ लिया मान लीजिए ये वर्ड, तो आप इसको ये मत सोचिएगा out of the syllabus question, no भाई। स्टेरॉइडल हार्मोन जो होता है सिंथेसाइज कहाँ होता है, ठीक है, rough endoplasmic sorry smooth endoplasmic reticulum के ऊपर। क्लियर है कि नहीं? ER का जितना दिया है या जितने भी CELL ऑर्गेनेल के पार्ट यहाँ पे दिए हैं, जितना डिटेल में आपको पढ़ना है उतना ही मैं बताऊंगा, बहुत ज़्यादा डिटेल बताने कोई फायदा नहीं कि आप ना तो याद करेंगे ना तो एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। गोल्जी अपरेटस पे आते हैं, तो गोल्जी अपरेटस की यहाँ पे डिस्कवरर का नाम दिया है कैमिलो गोल्जी बोलते हैं। इनका नाम क्या था, कैमिलो गोल्जी या गोल्गी। 1898 में इन्होंने ऑब्जर्व किया था कि मतलब कोई एक पर्टिकुलर एरिया जैसे CELL में होता है बहुत डेंसली स्टेंड होता है, ठीक है। रेटिकुलर मतलब जैसे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वैसे ही ये भी है। तो ये देखिए यहाँ पे दिख रहा है, तो ये वेसाइकल वाला पार्ट है इसका, वेसाइकल वाला पार्ट, और ये वाला कौन सा पार्ट है, सिस्टर्नी वाला पार्ट, दो पार्ट है बेसिकली, ठीक है।
क्लियर है कि नहीं? Reticular structure near the nucleus, तो ये आसपास ही रहता है। किसके आसपास रहता है? न्यूक्लियस के आसपास रहता है। मतलब ENDOMEMBRANE SYSTEM में, मतलब जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इसी के आसपास मंडराता रहेगा। इसमें दो फेस होते हैं, एक सिस फेस होता है, एक ट्रांस फेस होता है। जो सिस फेस होता है वो न्यूक्लियस की तरफ फेस करेगा, और जो ट्रांस फेस होता है वो क्या है, मान लीजिए इधर न्यूक्लियस है ऐसे, तो ये सिस फेस हो जाएगा, और इधर वाला जिधर ट्रांसपोर्ट करके दूसरे साइड में निकालता है प्रोटीन को, ये क्या हो जाएगा, ट्रांस फेस हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? Okay, these were named after the Golgi bodies, ये है ना, named Golgi bodies after him, इनके नाम पे ही इनका नाम पड़ा है। They consist of many flat, flat का मतलब बिल्कुल चपटे ऐसे डिस्क टाइप स्ट्रक्चर मिलते हैं, ठीक है, जिनको क्या बोलते हैं, सैक्स और cisternae of 0.5 micrometer to 1 micrometer in diameter. बहुत चपटे होते हैं, छोटे, मतलब ऐसे बहुत बड़ा ल्यूमेन साइज नहीं है इनका। These are stacked parallel to each other, मतलब इनका स्ट्रक्चर अगर देखने को मिलता है आपने CELL में, अगर स्ट्रक्चर देखेंगे, पीछे कहाँ गए, एक सेकेंड पीछे चल के हम दिखाते हैं आपको, दिख रहा होगा आपको, अंदाजा लगेगा। ये देखिए, <coughs> सॉरी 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 सॉरी, ये देखिए क्या है ये, यही है गोल्जी अपरेटस। देखिए स्टैकिंग है ना, ऐसे ऐसे अरेंज रहते हैं, मतलब ऐसे ऐसे इनका अरेंजमेंट दिखेगा आपको, ठीक है, ऐसे ऐसे टाइप से अगर हम बना दें ऐसे, ठीक है, समझ रहे हैं कि नहीं, ऐसे अरेंज रहता है, ऐसे ऐसे करके अरेंज रहता है। तो एक इनका सिस फेस आएगा और दूसरा ट्रांस फेस आएगा। ट्रांस फेस हमेशा अपोजिट रहता है किसके, न्यूक्लियस के अपोजिट में रहता है, और सिस फेस जो रहता है न्यूक्लियस की तरफ होता है। बस ये ध्यान रखना है, स्टैकिंग है, स्टैकिंग का मतलब ये पैरेलली अरेंज है, ठीक है। तो ऐसे खड़े खड़े आपको स्ट्रक्चर दिखेगा कहीं पे भी, क्लियर है ना। तो यहाँ पे पैरेलल अरेंजमेंट मिलेगा आपको। आइए आगे चलते हैं हम अपने पॉइंट पे। क्लियर है, पैरेलल ये है, parallel to each other. Varied number of cisternae are present in the Golgi complex, मतलब वेरियस, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ये जो नंबर है 1 2 3 4 5 तो ये फिक्स होता है, इसमें वेरिएशन देखने को मिलता है, ठीक है, वेरिएशन देखने को मिलता है। क्लियर है। The Golgi cisternae are concentrically arranged. Concentric का मतलब क्या होता है, जिनका सेंटर एक हो, जैसे ये है, ठीक है, ये है, तो इनका सेंटर ये है, मतलब यहाँ से ऐसे लाइन खींचेंगे तो ये प्रॉपरली होगा, मतलब एक ही सेंटर से अरेंजमेंट होता है इनका। अगर इसको सेंटर हम कंसिडर करते हैं तो ऐसे अरेंजमेंट है, एक ही सेंटर रहेगा सबका, ठीक है। अलग अलग मतलब सेंटर पे अरेंजमेंट नहीं होते, अलग अलग इनका डायमीटर या रेडियल अरेंजमेंट नहीं होता है, कॉन्सेंट्रिक होता है, एक ही सेंटर से अरेंजमेंट होता है, ठीक है।
समझ रहे हैं ना। स्टैकिंग होती है, पैरेलल कॉन्सेंट्रिक अरेंजमेंट होता है near the nucleus with distinct convex cis face, ठीक है, और the forming जिधर साइड में बन रहा है, जैसे प्रोटीन बन रही है या वेसाइकल में पैक हो रही है जिधर साइड में, तो कॉन्वेक्स से या सिस फेस हो गया। और दूसरा होता है कॉन्केव या ट्रांस फेस, और इसको मैच्योरिंग फेस बोलते हैं। तो जिधर साइड में प्रोटीन या लिपिड अगर उधर से निकल रहा है मैच्योर फेस की तरफ से निकलेगा, ठीक है। फॉर्मिंग फेस की तरफ से क्या होगा, एंट्री होगी, ठीक है। The cis and trans face of the organelle are entirely different but interconnected, बीच में गैप नहीं होता है प्रॉपर। अगर हम देखें ना तो इनके स्ट्रक्चर को अगर हम आपको ऐसे बताएं प्रॉपरली, तो मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक ये पूरा ऐसे लास्ट में आके स्ट्रक्चर ऐसे दिख रहा है हमको, ठीक है। This is the cis face और this is the trans face, ठीक है। तो ये ना स्ट्रक्चर ऐसे हवा में बिखरा नहीं रहता है, ये ऐसे ऐसे मटेरियल है इसके आसपास, ठीक है। और ये ऐसे नहीं है कि मतलब कहीं पे भी चला जाएगा, ठीक है। ये मटेरियल है और इसी मटेरियल से एक साथ ये जो जितने भी सिस्टर्नी है ना, ये सब जुड़े रहते हैं, कॉन्सेंट्रिक फॉर्म में ऐसे बने रहते हैं, मेंटेन रहते हैं एक प्लेस पे ऐसे। क्लियर है कि नहीं? ऐसे समझ में आया मीनिंग? तो यही बोल रहा है, ठीक है। इंटरकनेक्टेड है, ये इंटरकनेक्टेड है। और इधर से ऐसे ही ये क्या है, फॉर्मिंग फेस, इसको क्या बोलते हैं, फॉर्मिंग फेस बोलते हैं, या सिस फेस हो गया, या फॉर्मिंग फेस हो गया, या इसको बोलेंगे कॉन्वेक्स फेस, कॉन्वेक्स। और इधर वाला ट्रांस हो गया, या मैच्योरिंग फेस हो गया, या इसको क्या बोलते हैं, कॉन्केव, कॉन्केव हो गया, याद रखना है, ठीक है। गोल्जी अपरेटस का मेन फंक्शन क्या है, ये परफॉर्म करता है, perform the function of packaging. See, packaging का फंक्शन करता है। मटेरियल, कोई भी जो मटेरियल एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से निकल के आ रहा है, ठीक है, पैकेजिंग करेगा। उसके बाद क्या करेगा, इसको डिलीवर करेगा किधर, या तो इंट्रासेलुलर टारगेट्स पे, मतलब जो अंदर की CELL को रिक्वायरमेंट जो है, ठीक है, और सिक्रीटेड आउटसाइड the cell, या तो जाके क्या करेगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, मान लीजिए बाहर साइड में प्लाज्मा मेम्ब्रेन है तो इधर से क्या करेगा, यहीं पे दिखा देते हैं, मान लीजिए ये है, ठीक है, यहाँ से क्या हो गया, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है मान लीजिए, ठीक है, तो यहाँ से बना, ठीक है, यहाँ पैक हुआ, यहाँ से वेसाइकल शुरू हुआ, फिर इधर फ्यूज होगा, ऐसे मूवमेंट होता है, ये फ्यूज होगा, ये फ्यूज होगा, ये एंटीरोग्रेड मूवमेंट होता है, हम पढ़ा नहीं रहे आपको, एंटीरोग्रेड होता है। और जब वापस फिर से वापस वेसाइकल जब रिकवर होती है तो ये क्या होता है, रेट्रोग्रेड मूवमेंट होता है वापस के लिए, ठीक है। और ये यहाँ से लास्ट में मैच्योर फेस की तरफ से निकलती है, ठीक है। मैच्योर फेस से अगर इसको CELL के अंदर ट्रांसपोर्ट करना होगा तो ये किसी ऑर्गेनेल को चली जाएगी लेके, और अगर इसको CELL के बाहर सिक्रीट करना होगा तो जाके मेम्ब्रेन से क्या करेगी, फ्यूज हो जाएगी, ठीक है, फ्यूजन होगा और यहाँ पे सिक्रीट कर देगी। कहानी क्लियर हुई?
हो जानी चाहिए कहानी क्लियर, नहीं हो रही है तो फिर से पढ़िए इसको, ठीक है। जो दोबारा लेक्चर को देखिए, पॉज करके वापस देखिए, लेकिन समझिए। Materials to be packaged in the form of vesicle, हमने बता दिया है, फ्रॉम इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, fuse with the cis face. See अभी पूरा स्ट्रक्चर हमने समझा दिया। The Golgi apparatus and move towards the maturing phase. This explains why the Golgi apparatus remains in close association with the endoplasmic reticulum. तो यहाँ से असर्शन रीजन का भी क्वेश्चन neet में आपको बनेगा। ये कहानी क्लियर हुई कि नहीं, कैसे होता है मूवमेंट? ओके, हम अलग से कभी गोल्जी अपरेटस का अगर और डिटेल चाहिए तो हम बता देंगे, लेकिन फिर भी ये मोर देन इनफ है, more than enough. A number of proteins synthesized by ribosome on the endoplasmic reticulum are modified. See, ये भी होता है, तो सिस्टर्नी के अंदर ना मॉडिफिकेशन का काम होता है, स्पेशली जो ग्लाइकोलिपिड्स या ग्लाइकोप्रोटीन जो बनती है ना, तो ग्लाइकोजन वाला या ग्लाइको वाला जो पार्ट होता है वो कहाँ होता है? ग्लाइकोसाइलेशन की अगर हम बात करते हैं तो कहाँ होता है वो, कहाँ होता है? सिस्टर्नी के अंदर। ये जो इसका ल्यूमेन है ना, सिस्टर्नी का ल्यूमेन अगर हम ऐसे बना रहे हैं तो जो सिस्टर्नी का ल्यूमेन, ये वाला स्ट्रक्चर हमने बनाया ना, ये इसके अंदर मॉडिफिकेशन होता है, समझ रहे हैं ना, ये मैच्योरेशन का ही पार्ट में है। तो प्रोटीन या लिपिड बन के आ रहा है कहाँ से? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, और कहाँ इंटर किया? सिस्टर्नी के अंदर गया, ठीक है। तो बिफोर रिलीज जो ट्रांसफेज है ना, मैच्योरिंग फेज जो है, इधर निकलने से पहले अगर उसमें कुछ मॉडिफिकेशन की जरूरत है तो मॉडिफिकेशन इसी के अंदर होगा। तो कैसा होता है? ग्लाइकोप्रोटीन एंड ग्लाइकोलिपिड, मतलब ग्लाइकोसाइलेशन का बेसिकली प्रोसेस होता है। क्या? ग्लाइकोसाइलेशन, ठीक है। Golgi apparatus is the important site for formation of glycoproteins and glycolipid. Clear हो गया कि नहीं? ओके, तीसरा देख लेते हैं, मतलब ENDOMEMBRANE SYSTEM खत्म कर लेते हैं भाई, थोड़ा आराम से। लाइसोसोम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको सुसाइडल बैग बोलते हैं, सुइसाइडल बैग, ठीक है, सुसाइडल बैग बोलते हैं। मतलब सुसाइड का हिंदी क्या होता है? सुसाइड, फांसी लगाना, ठीक है, सुसाइड करना। सो सुसाइड करना खाली फांसी लगाना नहीं, मतलब खुद से मर जाना। तो सुसाइडल बैग का मतलब ये खुद से मर जाती है, मतलब ऐसे बस्ट कर जाएगी। मान लीजिए है ऐसे साइकिल पैक है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम लेके, बहुत एसिडिक होता है, इसके अंदर क्या है? ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम एसिडिक नेचर का होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, अचानक से जो जरूरत पड़ेगी, मान लीजिए CELL एकदम से डैमेज हो चुकी है, अब रिकवरी पॉसिबल नहीं है CELL की ना, तो ये लाइसोसोम क्या करेगा? बस्ट कर जाएगा। क्या हो जाएगा? बस्टिंग हो जाएगी। बस्टिंग होगी, सारा हाइड्रोलिटिक एंजाइम ऐसे फैल जाएगा और ये क्या कर देगा? डैमेज कर देगा पूरी CELL को, क्या कर देगा? डाइजेस्ट कर देगा, ठीक है। समझ रहे हैं कि नहीं? अरे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इसका। नहीं, CELL के अंदर जो डेब्रीज क्रिएट होती हैं उनका क्या होगा बताइए? These are membrane bound vesicular structure formed by the process of packaging in the Golgi apparatus, समझ रहे हैं ना।
The isolated lysosomal vesicle have been found to be very rich in almost all type of hydrolytic enzymes. See, जितने डिफरेंट टाइप्स के हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स या हाइड्रोलेजेज होते हैं सब पाए जाते हैं। मतलब लाइपेजेज हो गए, प्रोटीएजेज हो गए, कार्बोहाइड्रोलेजेज हो गए, मतलब कोई भी CELL के अंदर चाहे लिपिड हो, चाहे प्रोटीन हो, चाहे कार्बोहाइड्रेट हो, सबको डाइजेस्ट कर देंगे, ठीक है। Optimally active at the acidic pH, इसीलिए हमने बोला कि इनका पीएच जो होता है एसिडिक नेचर के होते हैं, पीएच एसिडिक होता है, ठीक है, याद रहेगा ना भाई। These enzyme are capable of digesting carbohydrates, protein, lipid and nucleic acid, अभी मैंने बताया। तो जो डेब्रीज क्रिएट होती हैं CELL के अंदर, उनको खत्म करना लाइसोसोम का ही काम है बेसिकली, ठीक है। और ये बनता कहाँ से है? ये एक्चुअली में बनता है प्रोसेस, जो पैकेजिंग का प्रोसेस है गोल्जी अपरेटस में, उसी के थ्रू। क्लियर है कि नहीं? अरे एसिडिक नेचर में एसिडिक एंजाइम जो होते हैं वो सिक्रीट हुए, सिक्रीट होकर वेसाइकल में पैक हो गए, वहीं वेसाइकल क्या है? इन लाइसोसोम है, ठीक है। वैक्यूल, ये भी ENDOMEMBRANE SYSTEM का पार्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, हमने बताया। तो वैक्यूल क्या है? Vacuole is the membrane bound organelle है साइटोप्लाज्म में, और प्लांट के केस में वैक्यूल बहुत बड़ा साइज का होता है, ऑलमोस्ट 90% जो CELL का पूरा वॉल्यूम है उसको कवर करता है। और इसको, इसकी कवरिंग को क्या बोलते हैं? इसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन को टोनोप्लास्ट बोलते हैं, याद रखिएगा। क्या बोलते हैं? टोनोप्लास्ट। क्या है ये? प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, या मेम्ब्रेन है किसका? वैक्यूल्स का, ठीक है। क्या इसमें क्या क्या हो सकता है? एक तो वाटर हो सकता है, दूसरा क्या होता है? सैप हो सकता है, सैप में जो फ्लोएम का मटेरियल होता है। इसके अलावा एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट भी हो सकते हैं। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट मतलब जिन प्रोडक्ट की जरूरत CELL को नहीं है, वो मतलब खतरनाक है, पॉइजनस है, तो वो भी पैकिंग कहाँ हो जाती है? इसके अंदर, जो वैक्यूल के अंदर पैक होते हैं। इसके अलावा कुछ और मटेरियल जो कि यूजफुल नहीं है, तो कहाँ पैक होते हैं वो? तो वाटर हो सकता है इसके अंदर, सैप हो सकता है, not useful material, not useful materials for the cell, ठीक है। इसके अलावा जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट या ये अनवांटेड प्रोडक्ट, अनवांटेड प्रोडक्ट ये कहाँ पैक हो जाएंगे? वैक्यूल में पैक हो जाएंगे। मेम्ब्रेन बाउंड है तो पैक होकर वहां पड़े रहेंगे, ठीक है। The vacuoles bound by single membrane, double membrane structure नहीं है। जैसे क्लोरोप्लास्ट के केस में हमने पढ़ा ना, क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया के केस में देखा तो डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर आपको दिख रही थी। ये सिंगल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, इसको क्या बोलते हैं? टोनोप्लास्ट बोलते हैं। यहाँ दिया हुआ है, just remember the name. In plant cell the vacuoles can occupy, देखिए, up to 90% of the volume of the cell. Animal के केस में इन जनरल वैक्यूल जो होते हैं एब्सेंट होते हैं या बहुत छोटे छोटे साइज के होंगे अगर होंगे तो। प्लांट्स के केस में क्या है? टोनोप्लास्ट फैसिलिटेट करता है क्या? Transport of number of ions and other materials against the concentration gradient into the vacuole. कहने का मतलब क्या है? एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा। यहाँ पे लिखा है ना अगेंस्ट the concentration gradient, तो इसका मतलब क्या है? एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है। Hence their concentration is significantly higher in the vacuole than the cytoplasm. Obvious सी बात है, अगर एक्टिव ट्रांसपोर्ट की नहीं होगा तो मान लीजिए साइटोप्लाज्म में पॉइजन जो है इकट्ठा हो रहा है, ठीक है, मान लीजिए साइटोप्लाज्म में पॉइजन जो है इकट्ठा हो रहा है और वो पॉइजन अब जो है हमको कहाँ भेजना है, ये साइटोप्लाज्म है और मान लीजिए वैक्यूल है, यहाँ पॉइजन इकट्ठा हो रहा है, अब इसको हमको इसके अंदर भेजना है, तो भेजते गए भेजते गए यहाँ हम इकट्ठा कर रहे हैं स्टोर करके। अब एक टाइम ऐसा आएगा कि यहाँ कंसंट्रेशन जो है ना ये बहुत हाई हो जाएगा, तो अगर एक्टिव ट्रांसपोर्ट नहीं होगा यहाँ से ऐसे, तो हाई कंसंट्रेशन जब हो जाएगा इधर, तो इधर साइड में मूवमेंट ही पॉसिबल नहीं होगा। इसीलिए यहाँ पे एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, मतलब यहाँ पे एनर्जी की जरूरत पड़ेगी। अमीबा के केस में एक डिफरेंट टाइप्स का वैक्यूल होता है जिसको बोलते हैं कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल, ठीक है। इसका मेन फंक्शन होता है ऑस्मोरेगुलेशन और एक्सक्रीशन में, ठीक है। जो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम है या ऑस्मोटिक बैलेंस जो होता है बॉडी का, उसको मेंटेन रखने के लिए, ठीक है, ये हेल्प करता है। अमीबा के केस में होता है। अमीबा क्या है? प्रोटोजोअन्स है। क्या है? प्रोटोजोअन्स, ठीक है। प्रोटोजोआ किससे बिलोंग करते हैं, किस किंगडम से आते हैं? प्रोटिस्टा से आते हैं, ठीक है। पहले हम इनको प्रोटोजोआ को या अमीबा को कहाँ पढ़ते थे? एनिमल किंगडम के पार्ट में पढ़ते थे। In many cells as in protist, Protista के केस में food vacuoles are formed by engulfing the food particle. तो वहां पे क्या है, प्रोटिस्टा के केस में, बहुत सारे प्रोटिस्टा के केस में ऐसा देखा गया है कि मतलब वो जो फूड पार्टिकल जो बाहर घूम रहा है आसपास उनके, उसको इंगल्फ कर लेते हैं और इंगल्फ करके वो वेसाइकल लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, इसमें फूड रहता है, तो इसको क्या बोल देते हैं? फूड वैक्यूल बोल देते हैं। तो ध्यान रखिएगा, फूड वैक्यूल्स कहाँ देखने को मिलता है हमको? प्रोटिस्टा के केस में देखने को मिलता है, ठीक है। कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल कहाँ देखने को मिलता है हमको? अमीबा के केस में मिलता है, ठीक है। क्लियर है कि नहीं? बेसिकली प्रोटोजोअन्स में। सो ENDOMEMBRANE SYSTEM समझ में आ गया होगा, हमने अच्छे खासा डिटेल में पढ़ा दिया है। और अगर आपको थोड़ा सा भी दिक्कत हो तो फिर से इस वीडियो को वापस देखिए और समझ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन पूछता है एक्चुअली, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन पूछता है और जो इसके पार्ट में है और जो नहीं है सब आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगली क्लास में हम मिलेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हमारा क्लोरोप्लास्ट है, मतलब plastid, ribosomes and flagella and cilia and nucleus. अभी हमको लग रहा है कि 2-3 लेक्चर 4 लेक्चर जाएगा इसमें, क्योंकि हम लोग कम कम पढ़ रहे हैं। क्लियर है? चलिए, thank you very much. और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थोड़ा और।